कि फाइनली गाइस टिक टॉक इंडिया में बैन हो चुका है लेकिन कुछ टिक टॉक यूजर ऐसे है वो सुच रहे है वो जानना चाहरे टिक टॉक जो हमारे इंडिया में बैन हुआ है क्या फिर से टिक टॉक पे जो बैन लगा है वो हट सकता है या फिर नहीं हट सकता क्योंकि उस टाइम पहले भी इंडिया में Tiktok बेहन हुआ था फिर से बेहन हट गया था फिर से लोग Tiktok यूज़ करना स्टार्ट कर दिये थे क्या इस टाइम भी इस तरह से ही होगा लेकिन पहले जो टीकॉक क बेहन हुआ था उस टाइम आप अपने मुमाल तो इसके बारे में थोड़ा हम जानते हैं टिक टॉक आखिर में बैंड क्यूं हुआ और क्या टिक टॉक वापस आ सकता है इंडिया में तो इस सारे कोश्चन का जवाब इस वीडियो में मिल जाएंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले भाई क्या भी नाम चाल लिजे मेरा ना होगा टिक टॉक जो है इंडिया के अंदर एनी टाइम कॉंट्रोवर्शी से घीरा हुआ रहता था इसके बाद हुआ क्या कुछ टिक टॉक यूजर है जो टिक टॉक पर वीडियो बना रहे थे तो कुछ लोग क्या करते है थे जो जिसके पास टाइलेंट थे उनको फैंस फ टॉक यूजर था जिसमें टाइलेंट था तो ओ लोग लिप्शिंग करने वाले को फिर मुझरा करो डाइंस जो कर रहे थे उनको ट्रोल करना स्टार्ट कर दिया था तो हुआ क्या कुछ इस तरह से कुछ दिन तक ट्रोल किया गया जो छोटे यूजर है जो लिप्शिंग गयरा करके फालतू की वीडियो बनाकर फैंस फुलोबर लेंट लेके जा रहे थे कुछ दिन तक ऐसी चलता रहा है इसके बाद क्या हुआ यूटूबर इल्विस यादब ने एक वीडियो को कुछ टिक टॉक यूजर को रोस्त किया जिसमें रानी रिवल्वर भी थी अमीर इसills बीडियो टिक टॉक स्टार ते जैसे ही वीडियो अप्लोड किया जैसे वीडियो वीडियो को आप्लोड किया था लेटियो वीडियो वाइरल हो गया और इन वीडियो पे काफी जादा लाıt ऄचंब भी आ गय थे जिसमें अमिर शिद्धी और आनी रिवोल्वल को क्हा ज्यादा बुरा लगा था इन दोनों को रोष्ट किया था तो हुआ क्या अमीर शिद्धी ने एक वीडियो बनाया उसमें कुछ यूटूबर के बारे में घलत बोला और आईजी तीवी पे वीडियो अपलोड कर दिया और आईजी तीवी को भी बहुत कुछ बोला था इसके बार क्या हुआ अमीर शिद्धी को सारे यूटूबर ने पकड़ा और उनके बारे में उसको रोष्ट करना चालू कर दिया इसके बाद ये मामला धीरे धीरे बढ़ता गया इसके बाद कैरी मिनाटी ने अमीर शिद्धी को रोष्ट कर दिया वो वीडियो काफी तेजी से वारल हो गया बलकी जब कि वो वीडियो टेंडिंग colony milla hai मिलना चालूहिए इन वीडियो पर सतर million के आसबस भी चले गया थि अ Delhi 10-10 लाइक के या सबस्क्रॉस कर गया था ग्रॉस कर दब्र धाँ तो क्रोस कर दिए खरआ था। ह tipping बीडियो कई सारे कियाति के वीडियो कि दचार और हैं किसारे जेल को ब्रेक कर रहा था इतने में वीडियो को दिलेट कर दिया यूतूब के कर इस वीडियो को यूटूब ने डिलेट कर दिया, हरास्मेट एंड बूलिंग के कारण, हुआ क्या, जैसे ही कैरी मिनाथी के वीडियो डिलेट किया गया, तो काफी जादा प्रोब्लम किरियेट हो गया यूटूब पे, जितने भी यूटूबर थे, अमीर सिद्धी के रोश् और काफी दिनों तक चला, तो ये मामला काफी दिन तो घंभीर होता गया, और कुछ लोग सोजा, जितने भी टिक टोक यूजर थे, जितने भी यूटूबर थे, वो चाहा भी रहे थे, कि जो टिक टोक इंडिया में है, वो बैन होना चीए, तो कुछ दिन ऐसी चलता रहा, इसके बाद इनका एक केरी मिनाठी के एक और सांग आया, यादगार, यालगार, केरी मिनाठी के एक सौंग पर आया, जो भी 100 मिलियंस प्लस भी जेगें किये, और इसके बाद 10 मिलियंस लाइक के आसपास क्रोज कर दिया गया, तो ये वीडियो भी काफी जादा धिरे-धिरे कम होता गया, इसके बाद अचानक हुआ गया, भारत और चीन के बीच लद्दाग में लराई हुआ, 14 तरीके, तो उहां पर हमारे भारत के जो सैनिक थे, 20 सैनिक यहां पर मारे गए, यहां पर बहुत बारा पैसला लिया गया, इंडियन गवर्मेंट के द्वा इंडिया ने Instagram पे एक post share किया था, उसमें बताया था, हम ऐसा किसी भी जो TikTok user है, उसका हम document को misuse नहीं करते हैं, लेकिन इंडियन गवर्मेंट का कहना है, जो हमारे TikTok user है, जो हमारे privacy policy है, हमारे document बगएरा misuse कर रहे है, चाइना वाले, और हमारे document को किसी अन देस में sale कर रहे ह आने के बेच रहे हैं, इसलिए हम इन सब app को ban कर रहे हैं, लेकिन TikTok ने यहाँ पे clear कर दिया है, उन्होंने बताया, मैंने, मैं किसी भी परकार का, किसी कभी document को misuse नहीं करता हूं, तो एक main vision है, जिसके कारण TikTok इंडिया में फिर से वापस आ सकता है, तिकिन 59 apps जो इंडिया म इंडिया से कुछ popular apps है, जो इहाँ पे फिर से वापस आ सकता है, यदि आप के लेकर कुछ और भी सवाल है, तो आप कमेंट वाक्शन में अपना opinion, यदि इसके related यदि आप लोग को किसी भी परकार का कोई question है, तो आपना opinion कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, तो आज की नेक्सी वीडियो का tutorial चेहिए, तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्सी वीडियो में